नमस्कार, आप देख रहे हैं A to Z digital platform. आपका स्वागत है, मैं सूर्यदेव चौहान। और आज हम एक बड़े सुपरस्टार, पावर स्टार जिनको बोलते हैं, पवन सिंह, मैं उनके घर पे आया हूं और उनके बड़े भैया से मैं बात करने की कोशिश कर रहा हूं। और सबसे पहले बता दूं कि इनका एक गाना भी बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है, वो गाने का नाम है धुआं धुआं। तो चलिए अब मैं आपको उनके भाई से मिलाता हूं डायरेक्ट। और सबसे पहले स्वागत है हमारे चैनल में आपका।
Thank you sir.
आप अपना नाम बता दीजिए पहले।
Ranu Singh.
रानू सिंह, ये पवन सिंह के बड़े भैया हैं रानू सिंह जी। और मैं इनसे जानना चाहूँगा कि पवन सिंह शुरू से कितना स्ट्रगल किए और अभी तक जो नाम उनको देश विदेश बहुत जगह जो मतलब ऐसे ट्रेंड कर रहे हैं ये कि दे- देश में नहीं विदेशों में भी ट्रेंड कर रहे हैं। तो सबसे पहला सवाल मेरा ये रहेगा कि जब स्टार्टिंग में कैसे शुरुआत की थी इन्होंने?
देखिए, जब पवन छः सात साल के थे तो गाना गुनगुना रहे थे।
जी। अच्छा अच्छा।
तो इस लाइन में पहले से हमारे अजीत चाचा थे, तो देखे उनको, तो उनको ऐसा लगा कि ये मतलब भोजपुरी गाना या हिंदी गाना गाने में सक्षम है और आगे तक जाएंगे।
जी। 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 जी।
तो चाचा उनको लेकर के गाना वाना सिखाए।
जी।
हाँ, इधर उधर जाके।
आप भैया आप एक बात बताएंगे क्या उनका पहला गाना कुछ याद है आपको? हम तो ऐसे सुने हुए थे, पहला गाना कुछ ऐसा याद है आपको जो बहुत ही बहुत बढ़िया रहा था वो गाना?
उनका पा जी जी जी, उनका पहला गाना रे करुआ चुप रहो तोर माई गेल हो पटना, ऐसा ही था कुछ।
हाँ, और एक गाना आया था ये कि नाता में लगातार भैया के साली ना,
जी जी। भैया जी जी, ओढ़निया वाली।
ओढ़निया वाली। उस समय बता दूं दर्शकों कि उस समय कैसेट का ज़माना हुआ करता था और वह एक एल्बम में सात आठ गाने होते थे उस कैसेट में, तो उसके माध्यम से लोगों को सुनना पड़ता। आज तो डिजिटल ज़माना हो गया है तो उसमें कोई बात ही नहीं होती है, अब तो एक एक गाना का एक एल्बम हो जाता है और अभी हिटेड एल्बम आते हैं। आ, आगे मैं बात करना चाहूँगा। उसके बाद मतलब स्टार्टिंग तो हुआ ऐसे, और फिर किन किन मुश्किलों का सामना करना पड़ा उनको?
मुश्किल तो कुछ नहीं आया क्योंकि हमारे चाचा पहले इस लाइन में थे, तो पवन को बहुत सपोर्ट किए।
जी। जी जी।
और उस उसके बाद हम लोग गांव से आरा आए। आरा आए तो क्षत्रिय स्कूल में उनका नाम लिखाया गया।
जी जी।
फिर यहाँ से इधर उधर चाचा मतलब स्टो स्टेज शो कलकत्ता मतलब जहाँ तहाँ मतलब लेकर उनको जाने लगे।
हम्म।
उसके बाद तो पब्लिक उनको बहुत चाहने लगी, बहुत प्यार दुलार मिला उनको।
भैया एक चीज़ कहना चाहेंगे, लोग जब गांव में इस तरह के मतलब गाने वाला चाहे दुगोला गाने वाला मतलब ब्यास के गाना करने काम करने वाले लोग नचनिया गवैया के बारे में बोलने लगते हैं। लोग गांव में बहुत तरह के बात बोलने लगते हैं, कहते हैं कि फलानवा तो अब ये नचनिया हो गया, गवैया हो गया। इस पे उनकी क्या प्रतिक्रिया रहती थी?
चाचा की?
नहीं, पवन जी की।
देखिए, लोग तो कहने के लिए कुछ भी कहते हैं, लेकिन अब बताइए गाना कौन नहीं गाया है? अब बताइए, लता जी को अगर इस विषय में कोई कुछ बोले कि नचनिया है, ये है, वो है, तो कैसा लगेगा? मुकेश जी, रफ़ी जी, कौन नहीं इस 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 लाइन में है?
ये यही बात मैं कहना चाह रहा हूँ भैया कि गांव के लोग की सोच ऐसी होती है, इनका थॉट एक ऐसा होता है कि अगर कोई कुछ करना चाहता है तो उसके बारे में लोग उनको पाँव खींचने लगते हैं कि ये तो अब नचनिया हो गया, गवैया हो गया, बजई बजनिया हो गया, बहुत तरह की बात ऐसी होती है।
जी। देखिए, जिसको समझ नहीं है तो कुछ भी किसी के विषय में कुछ बोल सकता है।
आ, आपकी कितना सपोर्ट रहा उनको?
पवन के साथ हम हमें बचपन से हम लोग दोनों भाई साथ में रहे। जब आरा फर्स्ट बार आए तो हरी जी के हाथा में हम लोगों का क्वार्टर लिया गया।
अच्छा।
पवन उस समय आठ नौ साल के थे, तब से हम लोग दोनों भाई साथ में रहते हैं।
हम्म। अ, अभी एक उनका गाना बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है, धुआं धुआं।
जी जी। शुभ लाभ कंपनी से आया उनका गाना, धन धुआं हो जाई।
हाँ हाँ। हाँ।
फिर अब अभी तो परसों रिलीज़ हुआ है उनका टिप्स कंपनी से एक गाना, तुम सा कोई प्यारा कोई मासूम नहीं है।
अच्छा।
बहुत जी जी, बहुत बहुत अच्छा चल रहा है, ट्रेंडिंग टू पे है अभी।
हाँ, अभी तो अभी तो रिलीज हुआ है। हाँ हाँ।
जी।
और अभी तक आ, उनका घर से मतलब ऐसा हुआ स्टोज स्टेज शो जो होता है अभी बहुत कम कर रहे हैं वो स्टेज शो।
जी। समय नहीं है अभी उनके पास, इतना पिक्चर है, इतना एल्बम है कि स्टेज शो बहुत कम कर रहे हैं इस समय। और ये बीमारी है, ऐसी ऐसी चल रही है इस समय, कोरोना ओमिक्रॉन, तो तो इस इसको देखते हुए भी स्टेज शो कम हो रहा है।
हाँ हाँ सही। आ, मैं चाहूँगा कि आ, आप आप अभी क्या करते हैं भैया?
हम भी यूट्यूब चैनल चलाते हैं, फिर अपना कुछ बिजनेस है पर्सनली।
पर्सनल बिजनेस है।
जी।
आ, आप किस किस तरह से सहयोग उनका करते हैं अभी जो है सहयोग करने के बाद जो आती है सो?
अब हमारे छोटे भाई हैं, सहयोग तो हमेशा रहेगा, चाहे चाहे किसी लाइन का सहयोग हो।
हाँ। हाँ हाँ।
जी जी।
हम्म, सही बात। और एक बात, उस समय जब गाना आया था, जब हमने सुना था उनका गाना ये रे करिवा वाला, तो उस समय इतना ट्रेंड नहीं था गाने का।
नहीं नहीं।
नहीं ना था। तो
देखिए, उनका फर्स्ट स्टेज शो जहाँ से उनका नाम ब्लास्ट किया था, पटना पुलिस लाइन से।
जी जी। हाँ हाँ।
जी। फिर वहाँ से लोग गढ़वा से कुछ लोग आए थे तो उनको मतलब देख कर सुने कि बहुत अच्छा गाना गा रहे हैं तो उनको ले गए गढ़वा।
जी। हम्म,
फिर वहीं से जो माइक हुआ था स्टेज शो पे, वो माइक वाला ये गाना रिकॉर्ड किया, रे करी वह चुप रहो तो माइक गलो हो पटना।
जी जी। जी जी।
और इतना ये गाना चला, इतना ये गाना चला कि हर एक कंपनी से ऑफ़र आने लगी उस समय, चाहे टी टी सीरीज़ हो, उस समय तो सबसे बड़ी कंपनी टी सीरीज़ थी वो जी वो जी भोजपुरी में जी।
अच्छा जी जी। टी सीरीज़ टी सीरीज़ हुआ करती थी। तो अभी जो इतना ट्रेंड कर रहे हैं पवन भैया मतलब एक अलग पहचान है उनका। कैसा लग रहा है अभी?
बहुत अच्छा लगता है। और जो उनके चाहने वाले हैं, भोजपुरिया समाज हो, चाहे आज तो हिंदी में भी वो चले गए।
हिंदी में भी चलेगा।
जी, इतना प्यार दुलार उनको पब्लिक लोग देते हैं कि देख कर बहुत अच्छा लगता है।
भैया एक सवाल मेरा है कि इनका गाना एक सोनू निगम जी के साथ में छठ वाला गीत आया छठ के टाइम में।
जी।
कैसे ये हुआ? क्योंकि एक बहुत बड़े स्टार हैं सोनू निगम जी आदरणीय सोनू निगम जी और एक पवन भैया के साथ में मैंने उनका देखा वीडियो तो आप आपके चाचा जी भी उनमें उस वीडियो में थे। कैसा लगा उस समय?
बहुत अच्छा लगा। देखिए, वो उतना तो मालूम नहीं किस कंपनी से गाना आया है, लेकिन कंपनी वाले सोनू निगम से जब टच किए तो वो सुनकर उनको बहुत अच्छा लगा कि मैं पवन जी के साथ भोजपुरी गाना गाऊंगा और छठ गीत से वो लोग स्टार्ट किए।
हम्म, जी जी। हाँ। आ, ऐसा था कि सोनू निगम जी हिंदी गायक थे और उनको भोजपुरी गाने गाने में थोड़ी सी कठिनाई हो रही थी। तो लग भी रहा था ऐसा लेकिन कि वो भोजपुरी गाने में थोड़ा सा अनकम्फर्टेबल महसूस कर रहे थे लेकिन पवन भैया का मैंने जो लाइव सुना था तो उन्होंने कहा था कि बहुत ही अच्छे तरीके से वो आ, उस छठ गाने को उन्होंने अंजाम दिया था।
देखिए, भोजपुरी गाना में इतना मिठास है कि भोजपुरी कौन नहीं बो, बोला।
जी जी।
मोदी जी बोले। अभी अन, मैं छत पर बैठ के अनुराग ठाकुर जी का लाइव देख रहा था।
जी जी। अच्छा अच्छा।
वो बोल रहे थे, भो, भोजपुरी में ही बोल रहे थे, कोई शो आने वाला है रात में या दिन में ग्यारह से साढ़े ग्यारह तक।
जी। जी।
तो भोजपुरी इतना मिठास बोली है कि सब लोग गाना गाना चाहते हैं, चाहे कोई भी हो।
जी।
जी।
अब एक एक करके फ़िल्म जैसे अभी बॉस तहलका मचाए हुए थे।
अभी
हमने बॉस सिनेमा घरों में पता किया था हमने उन वहाँ भी इंटरव्यू किया था हमने तो बहुत गर्दा मचा रहे थे ये बॉस फ़िल्म।
अभी उनकी पिक्चर आने वाली है मेरा भारत महान, उसमें रवि किशन जी हैं।
अच्छा।
बहुत अच्छी फिल्म है, बहुत अच्छी फिल्म।
अच्छा भैया एक चीज़ और ए, आप एक स्टार पावर स्टार पवन भैया का बड़े भाई हैं, आपको ऐसा नहीं लगा, आपको हमने कभी पर्दे पर नहीं देखा, आपको कभी ऐसा नहीं लगा कि जो आपको पर्दे पे आना चाहिए?
नहीं, हमको ऐसा कुछ नहीं लगा और ऐसा समय भी नहीं है कि पर्दे पे हम लोग आए जी, और चाहत भी नहीं हुई पर्दे पे आने के लिए।
कभी चाहत भी नहीं है इसे, लेकिन हर कोई चाहता है कि पर्दे पर आए लोग।
नहीं। ठीक है, हम थोड़ा इस लाइन से हट के हैं।
इससे हट के हैं।
जी, लोग बहुत लोग कहते हैं कि आप पवन सिंह के भाई हैं, आप एकदम नॉर्मल रहते हैं, ज़रा सा भी आप में एटीट्यूड नहीं है। हम कल इसमें क्या है भाई, मैं पवन सिंह का भाई हूँ तो मैं क्या मतलब बाघ हूँ?
नहीं,
मैं नॉर्मल इंसान हूँ और नॉर्मल ज़िंदगी जीना चाहता हूँ।
ये हमारे साथ ये रानू भैया हैं, जो बहुत ही दिल के अच्छे आदमी हैं। लोग कहते हैं ऐसा कि आ, बड़े स्टार के भाई होंगे तो शायद उनके मन में एटीट्यूड रहता होगा, तो लोग आने से डरते हैं। हमसे भी लोग कितने लोग सवाल कर दिए कि अरे जाइएगा तो वहाँ पे लोग उनको इंटरव्यू देंगे नहीं देंगे, तो हमने सोचा कि बात कर बात करना चाहिए हमें, बात करने में क्या लगा हुआ है। क्या भैया आप अपने बारे में थोड़ा सा बताइए।
मैं
लोगों को, लोग सोचते हैं ऐसा कि पावर स्टार के भाई हैं, हो सकता है उनमें कोई एटीट्यूड हो कि नहीं हम बड़े स्टार का भाई हैं भाई तो हम कुछ।
मैं अपने विषय में क्या बताऊँ, आप तो जानते हैं, लेकिन एक इंसान हूँ और इंसान के नाते सबसे मैं प्रेम रखता हूँ।
जी जी।
जी, हर एक इंसान के अंदर इंसानियत रहनी चाहिए।
जी जी
कोई जात पात कुछ नहीं है इस दुनिया में, ना कोई कुछ लेकर आया है ना कुछ लेकर जाएगा।
जी।
बस प्रेम ही इस दुनिया में सबसे बड़ी चीज़ है।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद भैया जो आप हमारे लिए इतना कीमती समय दिए।